ओके, तो देखा आपने, हमने पढ़ा सबसे पहले सेफ्टी एट द स्कूल, उसके बाद हमने पढ़ा safety in the playground. Safety in the playground में क्या क्या था? Learn and follow the rules of whichever game you play, wait for your turn and be patient, play in a safe place and not on road, do not push anyone while you playing, go to open ground for flying ki-, flying kites, <clears throat> do not fly kites on the road or on terrace as you may fall down. Okay, उसके बाद था क्या? Do not hit anyone with a bat or ball or anything which can cause injury. Do not play in wet areas, you may slip and injure yourself. Okay, अभी हम पढ़ने वाले हैं क्या? सेफ्टी एट होम। हमें अपने घर पे कौन-कौन से सेफ्टी रूल्स फॉलो करने चाहिए। ओके, फर्स्ट है हमारा do not leave your toys, bag and shoes on the floor. You or someone else can trip over them and get hurt. Means जब भी आप खिलौने से खेलते हो तो, अ, खिलौने या जो बैग्स या शूज़ है उसे आपको अपने फ्लोर पे यहाँ वहाँ नहीं फेंकना चाहिए। तो हो सकता है आप उस, आपका अगर उस पर पैर पड़ा या आप फिसल गए तो आप गिर सकते हो, और अगर गिर गए तो आपको, आपको चोट भी लग सकती है, है ना बच्चों। तो हमें जो अपने खिलौने हैं, बैग्स है, शूज है, उसको सही जगह पे ही रखना चाहिए। Okay, never play with sharp और pointed object like knives, blade and scissor, you may hurt yourself. हमें कभी भी शार्प और पॉइंटेड ऑब्जेक्ट से नहीं खेलना चाहिए, जस्ट लाइक चा-, नाइफ्स, ब्लेड और सीजर। मीन्स, अम, चाकू, ब्लेड और कैंची, ये शार्प है, पॉइंटेड, अ, ऑब्जेक्ट है, तो इसे आपको बिल्कुल नहीं खेलना चाहिए, because you have may hurt yourself. आप अपने को हर्ट कर सकते हो। जैसा कि आपने पिक्चर में यहाँ पे दिया है कि जैसे देखो वो सीजर यूज़ तो कर रहा है बट उससे अपनी उंगली कट कर ली है, तो ब्लड भी नीचे गिर रहा है और वो रो भी रहा है। तो सोचो इसमें क्या नुकसान तो आपका ही है। तो जो आपको रूल्स है कि आपको ये नहीं करना है तो आपको फॉलो करना चाहिए कि आपको वो चीज़ नहीं करना है। ओके, अभी दिया है do not touch electrical gadget और प्लग विथ वेट हैंड और बेयर फीट। मीन्स कि आपको गीली हाथों से इलेक्ट्रिकल जो गैजेट्स हैं या जो प्लग्स हैं उसे आपको नहीं छूना है। गीली हाथों और नंगे पैर मीन्स जो आप अगर, स्लीपर या शूज़ वगैरह अगर आप नहीं पहने हो तो आप उसे यूज ना करो, मतलब उसे छूने से बचो इलेक्ट्रिकल गैजेट और प्लग से, क्योंकि हो सकता है उससे आपको शॉक लग सकता है और आपका नुकसान हो सकता है। Okay, do not touch hot pans और बॉइलिंग वाटर। तो हमें घर में क्या है, अगर गैस पे अगर पतीला चढ़ा है तो वो क्या, या बर्तन भी कि मम्मी खाना बनाती हो तो आप लोग जाते तो क्या बनाई है, तो मम्मा ऐसा करके आप लोग जल्दबाजी में वो बर्तन को छूते हो ना, लेकिन वो चीज़ आपको नहीं करना है। क्यों क्यों नहीं करना है? क्योंकि because they are hot pans और अगर उसमें जो गर्म चीज़ें हैं उस, उससे छूने से आपके हाथ जल सकते हैं। Okay, do not play with match stick. सबसे इम्पॉर्टेंट कि do not play with match stick. माचिस से हमें कभी नहीं खेलना चाहिए, क्योंकि खेल खेल में अगर तीली जल गई और आग लग गई तो आपके घर के साथ, आपके साथ साथ आपके घर का भी नुकसान हो सकता है, आपको भी आप सीरियस इंजरी हो सकती है। इसके लिए बच्चों do not play with match stick. Okay, यहाँ पे जैसे आपने देखा हुआ है पिक्चर में कि जैसे बच्चा कैसा जलाया है लेकिन उसका हाथ जल रहा है, तो आपको ये चीज़ करने से बचना है। ओके, तो अभी यहाँ पे कुछ पॉइंट है जैसे सेफ्टी एट होम। तो हमने अभी क्या पढ़ा, सेफ्टी एट होम, तो इसमें क्या क्या है एक बार हम रिपीट कर लेते हैं कि do not leave your toys, bag and shoes on the floor. You, you और someone else can trip over them and get hurt. Never play with sharp और pointed object like knives, blades and scissor. You may hurt yourself. Okay, do not touch electrical gadget और plug with wet hand और bare feet. Okay, do not touch hot pans और boiling water. Do not play with match stick. Okay, अभी मतलब ये हुआ आपका safety at home. I hope ये आप समझ गए होंगे। अभी हमें पढ़ने वाले हैं सेफ्टी ऑन द रोड। अभी हमें रोड पे क्या क्या सेफ्टी फॉलो करना चाहिए, है ना। अभी सबसे पहले हमने पढ़ा safety at school, safety at playground, safety at home. अभी हम पढ़ने वाले हैं सेफ्टी ऑन द रोड, किस रोड पे हमें कैसा चलना चाहिए। Okay, first of all first है हमारा वॉक ऑन द फुटपाथ। हमें कहाँ चलना चाहिए? ओनली वॉक ऑन फुटपाथ पे ही चलना चाहिए। Second, cross the road only at the zebra crossing. और हमें रोड कहाँ क्रॉस करना चाहिए? Only zebra crossing. Okay, before crossing the road you look right, then your, your left and again your right. Cross only when no vehicle to coming from each side. Means हमें रोड क्रॉस कब करना चाहिए? सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए? राइट देखना चाहिए, उसके बाद लेफ्ट एंड अगेन, मतलब हमें फिर से क्या देखना है? राइट एंड क्रॉस ओनली। और फिर हमें कभी कब क्रॉस करना है? जब भी हमें देखना है कि अभी कोई व्हीकल्स नहीं आ रही है दूसरे साइड से, हम तभी रोड क्रॉस करेंगे। ओ, समझ में आया आपको?
उसके बाद है do not run to reach the other side of the road even if there are no vehicles on the road. और अगर रोड पे व्हीकल्स नहीं भी आ रही है तो आपको धीरे धीरे चलना है। अगर आपको दौड़ना बिल्कुल नहीं, दौड़ के तो रोड क्रॉस नहीं करना चाहिए, बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर आप दौड़ के क्रॉस करोगे और अगर सामने से अगर व्हीकल्स भी आ रही है तो ब्रेक नहीं ले पाएगी और आप, आपका एक्सीडेंट हो सकता है। तो आपको ये चीज़ से बचना है। Okay, follow the traffic lights, cross the road only when the traffic stop. जैसे कि आपने पढ़ा कि ट्रैफिक लाइट्स क्या है, how many colours in the traffic light. First of all red, उस second yellow, third green. Red means stop, yellow means wait, green means go. जब, जब भी अगर आपकी ट्रैफिक स्टॉप हो तभी आपको रोड क्रॉस करना चाहिए। ट्रैफिक लाइट में अगर ट्रैफिक स्टॉप होता है तभी आपको चलना चाहिए। अगर ट्रैफिक लाइट स्टॉप नहीं है, आ, मतलब नहीं ट्रैफिक है तो आपको अवॉइड करना चाहिए। Okay, whenever possible use over bridge और सबवे टू क्रॉस रोड। अगर पॉसिबल हो कि आपके पास ब्रिज है या उसका दूसरा सबवे है तो आपको वहाँ से क्रॉस करना चाहिए। Okay, do not get in और on off the moving bus. हमें चलती बस में ना तो चढ़ना चाहिए और ना ही उतरना चाहिए। Okay, do not put your head और arm out the bus window. हमें बस विंडो से अपना सर और हाथ बिल्कुल भी बाहर नहीं करना चाहिए। अगर ऐसा करते हैं तो आ, अगर आपके साथ एक्सीडेंट हो सकता है। ओके, तो हमें तो ये आप समझ गए होंगे। अभी एक बार मैं रिपीट करती हूँ कि आपको क्या-क्या सेफ्टी रूल्स और सेफ्टी ऑन द रोड में आपको क्या-क्या मैंने आपको समझाया। ओके, फर्स्ट था walk on the footpath, cross the road only in the zebra crossing, before crossing the road look to your right then your left and again to your right, cross only when no vehicles is coming from other side, do not run to reach the other side of the road even if there is no vehicle on the road. Follow the traffic lights, cross the road only when the traffic stop. Whenever possible, use overbridge or subway to cross the road. Do not get in or get off the moving bus. Do not put the head arm out of the window. Okay, I hope ये आप समझ गए होंगे।